देश की टॉप हॉट सीट Amethi में भाजपा का हर हथकंडा फेल हुआ। Amethi में केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी को जिताने के लिए भाजपा ने जहां अधिक ताकत लगाई, वहीं सबसे अधिक खेल हुआ। जी हां दोस्तों, Amethi में भाजपा को ऐसा झटका लगा जिसको स्मृति ईरानी शायद भूल पाए। ये देखिए वोटिंग चार्ट। Amethi की पांचों विधानसभा सीटों पर congress कैंडिडेट किशोरी लाल शर्मा ने लंबी छलांग लगाई। सपा विधायक राकेश प्रताप सिंह और Amethi विधायक महाराजी देवी की बगावत भी स्मृति ईरानी के किसी काम न आई। congress को गौरीगंज में एक लाख आठ हजार से अधिक वोट मिला, वहीं स्मृति ईरानी सिर्फ पचहत्तर हजार में सिमट गई। congress के किशोरी लाल शर्मा ने गौरीगंज में तीन लाख तैंतीस हजार अठहत्तर वोटों की बढ़त बनाई, तो वहीं Amethi विधानसभा में वोट का अंतर अड़तालीस हजार पार कर गया। Amethi में congress को एक लाख छह हजार वोट मिला तो भाजपा उनसठ हजार में क्लीन बोल्ड हो गई। congress के किशोरी लाल शर्मा ने सबसे लंबी छलांग सलोन विधानसभा में लगाई। किशोरी लाल शर्मा को एक लाख उन्नीस हजार से अधिक वोट मिला तो स्मृति ईरानी सड़सठ हजार वोट का आंकड़ा ही छू पाई। यानी सलोन में किशोरी लाल शर्मा ने रिकॉर्ड बावन हजार तीन सौ अठारह वोट की बढ़त बनाई। मुस्लिम बाहुल्य जगदीशपुर में भी स्मृति ईरानी का जादू नहीं चला। यहां भी congress ने पंद्रह हजार पांच सौ उन्नीस वोट की लीड बनाई। हालांकि जगदीशपुर सीट पर स्मृति ईरानी को सबसे अधिक पचासी हजार सात सौ नवासी वोट मिला। वहीं congress के किशोरी लाल शर्मा ने एक लाख तेरह हजार से अधिक वोट हासिल किया। तिलोई विधानसभा में भी भाजपा ढेर हो गई। congress के किशोरी लाल शर्मा को एक लाख एक हजार चार सौ पांच वोट मिला तो स्मृति ईरानी तिरासी हजार दो सौ सत्तासी वोट पाकर दूसरे पायदान पर चली गई। तिलोई में भी congress ने अठारह हजार एक सौ अठारह वोट की बढ़त बनाई। इस तरह केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी को congress के किशोरी लाल शर्मा ने एक लाख छाछठ हजार बाईस वोट से शिकस्त दे दी। चौंकाने वाली बात रही कि बसपा को Amethi लोकसभा में सिर्फ चौंतीस हजार चार सौ वोट ही हासिल हो सका। ऐसे में तस्वीर साफ है कि Amethi में भाजपा और स्मृति ईरानी की सभी गणित फेल हो गई और एक भी विधानसभा पर कमल सफल नहीं हो पाया। Bureau report, NTTV Bharat.